दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पे। यहाँ पर आप quick point, organisation special day, MCQ day, news of the day and PYQs देख सकते हैं। आप मेरे टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको PDF और लिंक मिल सके। ध्यान रखिए आज आपके लिए एक कंप्लीट मैराथन फिर से आने वाला है कंप्लीट इंडियन हिस्ट्री का, जिसमें हम पूरी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्रीज भरी पढ़ने वाले हैं। शाम को सात बजे क्लास होगी, इसका लिंक कमेंट बॉक्स पे डाल दिया है, आप इसे नोटिफाई करें सो that आपको बेनिफिट हो। अदरवाइज लिंक टेलीग्राम चैनल पे भी अवेलेबल होगा, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिएगा। चलिए तो आज के क्वेश्चन की शुरुआत, पहला स्टेशन जो कि बुलेट ट्रेन रूट में कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, तो सूरत में कंस्ट्रक्ट किया जाएगा पहला स्टेशन। आप सभी जानते हैं कि जो है अहमदाबाद और मुंबई के बीच में इनोग्रेट किया गया था 2017 में बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट, और ये प्रोजेक्ट टू बी कंप्लीटेड 2023 बताया गया था, लेकिन अब पॉसिबली जो है थोड़ा सा और शिफ्ट होने वाला है पूरा प्रोजेक्ट, क्योंकि कोविड नाइन्टीन बीच में आ गया। चलिए तो जानते हैं सूरत जो है पहला स्टेशन होगा इस मुंबई अहमदाबाद रूट में, जो कि फर्स्ट बुलेट ट्रेन इंडिया की होने वाली है। और उसके अलावा जो है रेलवे मिनिस्ट्री के द्वारा ये भी अनाउंसमेंट किया गया है कि चार स्टेशन के अलावा जो है एक 237 किलोमीटर का वायडक्ट भी कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, जो कि स्पेसिफिक टाइप ऑफ ब्रिजेस से बना होगा और उसको स्ट्रेंथ आउट करने के लिए होगा। ठीक है, इससे पहले दिसंबर में रेलवे मिनिस्टर जो है अश्विनी वैष्णव, इनके द्वारा अनाउंसमेंट किया गया था कि जो बुलेट ट्रेन का ये जो पहला ऑपरेशन है सूरत से बेलमोर में होगा, 2026 तक ये कंप्लीट होगा, क्योंकि ये शिफ्ट हो गया है कोविड नाइन्टीन की वजह से। ये जो डिस्टेंस सूरत से बेलमोर तक का है ये 50 किलोमीटर का डिस्टेंस है, और ये पूरा कॉरिडोर प्रोजेक्ट जो है अब जो है स्टार्ट हो चुका है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने। गूगल जो है रोल आउट करने वाला है new Gmail design for work space user. कब से? तो ये अभी फरवरी से ही न्यू जो है अपडेट है, तो फरवरी की स्टार्टिंग में ही गूगल जो है फाइनली स्टार्ट कर दिया है न्यू जीमेल लेआउट, जिसमें कुछ नए फीचर्स होने वाले हैं। फीचरिंग सब टाइट जो सबटेल जो डिज़ाइन है वो रहेगा। उसके अलावा चैट और स्पेस और मीट के लिए कुछ नए बिजनेस फोकस टूल होंगे। कुछ चेंजेस और भी हैं। एक तरीके से लेफ्ट ऑफ जीमेल जो है उसके लेफ्ट में एक जो है सेवरल बटन प्रोवाइड किया जाएगा, कंपोज, मेल एंड चैट, इसमें कुछ बदलाव होने वाले हैं। एक profile picture bottom left corner में दिखाई देगी। तो आप बेसिकली ये जान सकते हैं कि जीमेल जो है एक बदलाव लाने वाला है, जो कि अपना उनका आउटले होगा। और ये किन किन के लिए होने वाला है, तो वर्क स्पेस बिजनेस के लिए होगा, चाहे से बिजनेस स्टैंडर्ड्स हो गया, business plus, enterprise essential, enterprise standard, इन सब के लिए ये जो है अवेलेबल होने वाला लेआउट। चलिए महत्वपूर्ण सवाल आप सभी के सामने, हाल फिलहाल में कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको नॉमिनेट किया गया है, ठीक है, Laureus world breakthrough of the year award, तो बड़े फेमस नीरज चोपड़ा जी को जो है इसके लिए नॉमिनेट किया गया। पहले भारतीय हैं भारत से, फर्स्ट इंडियन है जो कि फीचर किए जाएंगे, शॉर्टलिस्ट किए गए हैं पर्टिकुलर कैटेगरी में। टोटल इन टोटल सात कैटेगरी होती है, उसमें से एक कैटेगरी में इन्हें शॉर्टलिस्ट किया गया। तो इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड ब्रेक थ्रू कैटेगरी में इन्हें शॉर्टलिस्ट किया गया है। तो आप सभी जानते हैं Indian Olympic gold medal winner हैं इस बार के नीरज चोपड़ा जी, तो इनको इसमें नॉमिनेट किया गया है। तो ध्यान रखिएगा ये जो पूरा पैनल होगा तेरह सौ स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जो ब्रॉडकास्टर हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड ये सिलेक्ट करते हैं नॉमिनी स्कोर। उसके बाद चुनाव भी इनका होता है। अभी जो इसका वो पूरे विनर जो होंगे, अभी तो सिर्फ नॉमिनेशन है, लेकिन विनर का अनाउंसमेंट जो है अप्रैल तक हो जाएगा। और वोट जो है वो किसके द्वारा किया जाएगा, ठीक है, लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स एकेडमी है, उनके द्वारा जो है ये वोटिंग की जाएगी। और 71 of the greatest sports legend जो है इसमें जो है वोटिंग करने वाले हैं, सो डेट की विनर्स को घोषित किया जा सके। ये बैटल इस बार की जो है ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो गई है, क्योंकि इस बार जितने भी ओलंपिक विनर्स थे उनको ज़्यादा जो है नॉमिनेट किया गया है। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। रिसेंटली कौन सा बैंक है जिसने को ब्रांड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, किसके साथ? पतंजलि के साथ। तो ये पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा किया गया है। तो पंजाब नेशनल बैंक और पतंजलि के बीच में ये को brand contactless credit card partnership हुई है, जिसमें non national payment corporation of India भी सम्मिलित है। कार्ड जो है ऑफर करेगा दो प्लेटफॉर्म, दो वेरिएंट, पहला पीएनबी रुपे प्लेटिनियम और दूसरा पीएनबी रुपे सिलेक्ट। और ये जो को ब्रांडिंग है एक तरीके से क्रेडिट सर्विस कन्वीनियंट जो है इंक्रीज करेगी डे टू डे लाइफ में, और पतंजलि के प्रोडक्ट्स जो है और आसानी से ये परचेज भी कर पाएंगे इससे। उसके अलावा यूज़र्स को जो है जो भी ये कार्ड लेते हैं उनको cashback, loyalty points, insurance covers and all ये सब कुछ मिलने वाला है। और उसके अलावा एक तीन सौ का रिवॉर्ड पॉइंट भी मिलने वाला है जब ये दोनों में से कुछ भी एक्टिवेट कराया जाता है। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी के द्वारा अनाउंस किया गया है किस टाइप का पासपोर्ट सर्विसेज बजट बीस बाईस में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बजट का धीरे धीरे मैं सारा अपडेट दूंगा आपको। ई पासपोर्ट जो है अब लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि इसके और भी डिटेल आती हैं जो अब बजट में डिस्कशन होते हैं बाद में, तो उसमें और डिटेल्स आती हैं, तो वो ज़्यादा बेटर रहता है डिस्कशन के बाद चीज़ों को और अपडेट करना। फाइनेंस मिनिस्टर ने जो है अब हाल फिलहाल में जो है ई पासपोर्ट लॉन्च किया है, उसका क्या कंसेप्ट रहेगा? पहला तो एक तरीके से हायर लेवल ऑफ ऑटोमेटेशन जो है होने वाला है, ईजी एक्सेस हो पाएगा इमिग्रेशन सिक्योरिटी चेक्स में, कंप्यूटराइज ऑथराइजेशन जो है डेफिनेटली सिक्योर और फास्टर होता है। और जितने भी पर्सनल पर्टिकुलर एप्लीकेंट्स होते हैं उन सभी को डिजिटल साइन और ये सब चीज़ें आसान हो जाएगी, बायोमेट्रिक जो है आसान हो जाएगा। तो इम्पोर्टेंट है। संजय भट्टाचार्य जो secretary of ministry of external affairs हैं, उनके द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया कि जो ये ई पासपोर्ट है इसका सिक्योर बायोमेट्रिक डाटा होगा जो कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के स्टैंडर्ड्स पर पूरा खरा उतरता है, और अगर ये सक्सेसफुली रन होता है तो इससे जो है सिटीजन्स की कन्वीनियंस जो है ऑब्वियसली बढ़ने वाली है। चलिए महत्वपूर्ण सवाल देखिए, कौन सी कंट्री है जो कि अभी हाल फिलहाल में अचीव कर सकती हैं अपना थाउजेंड्स ओडीआई, तो पहली टीम ऐसी बनेगी जो थाउजेंड ओडीआई प्ले कर लेगी, तो इंडिया प्ले कर लेगी। ये अचीव होने वाला है क्योंकि अभी इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में जो है सीरीज़ होने वाली है February 16 से, और मोस्ट प्रोबेबली इसी सीरीज़ के बाद जो है इंडिया वेस्ट इंडीज़ को टेकअप कर लेगा, टेक ओवर कर लेगा। ठीक है, तीन मैचेस में इंडिया पहला कंट्री बनेगा जो हज़ार ओडीआई मैचेस जो है खेल चुका होगा। फॉर फ्यूचर यही होने वाला है, तो ये फर्स्ट टीम इंडिया अचीव करेगी। उसके अलावा देखा जाए तो टोटल नाइन टीम है जो कि 500 ओडीआई मैचेस खेल चुकी है, जिसमें अगर विनिंग परसेंटेज की अगर बात करी जाए तो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बाद इंडिया आता है। ऑस्ट्रेलिया का विनिंग परसेंटेज इतना है, साउथ अफ्रीका का इतना है, उसके बाद इंडिया का भी थर्ड नंबर पे आता है। ऑस्ट्रेलिया ने 958 मैचेस खेले जिसमें से 581 जीते हैं और 334 के अराउंड जो है और टाई अप के साथ रहे हैं। तो इस तरीके से कह सकते हैं कि इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बाद इंडिया आएगा। तो ये जो अभी मैच खेले जाएंगे ये भी होना चाहिए पता आपको कि 16 February के जो मैचेस होने वाले हैं, तीन मैच जो होंगे वो कोलकाता ईडन गार्डन में खेले जाएंगे सभी के सभी, और उसका फाइनल जो है 20 February को होने वाला है। महत्वपूर्ण सवाल, recently how many countries Omicron sub variant detected? Omicron के भी सब वेरिएंट डिटेक्ट किए गए कितनी कंट्री में, तो 57 कंट्री में। पहला तो यूनाइटेड नेशन हेल्थ एजेंसी है, इन्होंने बहुत सारी कंट्री में नोट किया था कि कुछ सब वेरिएंट जो है ओमिक्रॉन के देखे गए हैं, इसमें और ओमिक्रॉन को जो है ओरिजिनली बी ए वन जो है वर्ड से बोला गया सभी कंट्रीज़ के द्वारा, लेकिन इसका जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने वेरिएंट बताया है जो कि सब वेरिएंट इंक्रीज हो रहे हैं वो है बी ए पॉइंट टू। ये ये जो है बी ए पॉइंट टू इसको स्टेल्थ वेरिएंट के नाम से जाना जा रहा है ओमिक्रॉन का, जो कि म्यूटेशन कर रहा है और ये एक तरीके से जो है साइंटिस्ट के द्वारा ज़्यादा ऑब्जर्वेशन में है, है ना, और इसकी ट्रैकिंग चल रही है स्टेल्थ ओमिक्रॉन की कि ये किस तरीके से म्यूटेशन कर रहा है, क्योंकि इसके ज़्यादा जो केसेस है यूरोप और एशिया में देखने को मिले हैं और इम्पोर्टेंट है। वैसे ओमिक्रॉन से जो डेथ रेट है वो थोड़े से कम ही है, तो it's safe कि ओमिक्रॉन की वजह से बहुत ज़्यादा डेथ रेट इंक्रीज नहीं हो रहे हैं। भारत डायनामिक ने साइन किया हाल फिलहाल में किसके साथ memorandum for manufacturing and supply of anti tank guided missile. तो इंडियन आर्मी के साथ जो इंडियन आर्मी है हमारे देश की, उनके उन्होंने जो भारत डायनामिक लिमिटेड बीडीएल के साथ ये मैन्युफैक्चर करने का जो है डील साइन किया है। कॉनरुक्स एम जो कि एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, कॉन्ट्रैक्ट तीन हज़ार करोड़ के आसपास का कॉन्ट्रैक्ट है जो कि तीन साल में पूरा होगा। मैन्युफैक्चरिंग जो है बीडीएल के द्वारा की जाएगी under the licence agreement of Russian OEM original equipment manufacture. तो ये एक तरीके से आत्मनिर्भर भारत के लिए बहुत ज़रूरी है, जो कि फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा बजट में भी कहा गया था। उसके अलावा जो मिसाइल की अगर बात करें तो इंडिजीनियसली इंडिजनाइज्ड है, मैक्सिमम एक्सटेंड इसका ज़्यादातर इंडिजनाइज्ड है, कुछ चीज़ें हमें रशिया से लेनी पड़ी हैं, तो इम्पोर्टेंट है। और ये एक तरीके से ग्लोबल आउटरीच होगा जिसमें हम ये man portable anti tank guided missile Nag Milan two अमोगा, इन सब एडिशन को जो है और अच्छे से ऑब्जर्व भी कर पाएंगे। तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आने के चांसेस हैं इस पर। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, श्रीलंका के कौन से खिलाड़ी जो है रिटायर ले चुके हैं इंटरनेशनल क्रिकेट से आफ्टर, मतलब ये अभी इंडिया का एक मैच होने वाला, उसके बाद इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया कि इस मैच के बाद ये रिटायरमेंट ले लेंगे। तो सुंगा लकमाल है, मे बी डायरेक्टली इनका नाम पूछा जाए, बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि हासिल नहीं करी है, लेकिन फिर भी अगर रिटायरमेंट ले रहे हैं तो पता होना चाहिए कि इंडिया के मैच के बाद रिटायरमेंट ले रहे हैं तो इंपॉर्टेंट है। तो इम्पोर्टेंट है, इन्होंने ओडीआई जो है इंडिया के अगेंस्ट एज ए डेब्यूट जो है 2009 में स्टार्ट किया था और जो है रिटायरमेंट भी इंडिया के मैच के बाद ही लेने वाले हैं। तो इन्होंने 168 विकेट्स लिए हैं 68 टेस्ट मैचेस में और 109 इन 86 ओडीआई। 34 इनकी जो है एज है। टी ट्वेंटी में इन्होंने ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं, 11 ही टी ट्वेंटी खेले हैं और उसमें 8 विकेट्स लिए हैं। तो एक एक्सीलेंट बॉलर माने जाते हैं, ठीक है, अगर श्रीलंकन टीम में देखा जाए तो। देखते हैं एक और क्वेश्चन, वेटरन एक्टर रमेश देव जो हैं इनका हाल फिलहाल में निधन है, किस एज में हुआ है? 93 की एज में। तो ये फेमस नाम है। मूवी आनंद आपकी कसम हिंदी सिनेमा के बहुत सारी मूवीज़ और मराठी फिल्म इंडस्ट्री में भी जो है बहुत सारे काम इन्होंने करे हैं, बहुत सारे एक्ट किए हैं। हार्ट अटैक की वजह से इनका मृत्यु हुआ है 93 की एज में। और स्क्रीन में अगर देखा जाए तो इन्होंने 250 हिंदी फिल्मों में काम किया है, 200 मराठी फिल्म में जो है अपने 60 साल के करियर में किया है। कुछ फेमस मूवीज़ आपके सामने हैं जिसमें से Jolly L L B one one of the latest है और Ghayal once again one of the latest है। चलिए महत्वपूर्ण सवाल, रिसेंटली कौन सी कंट्री है, अच्छा ये तो डायरेक्ट है कि दोबारा उसी की बात हो रही है, आ, कौन से देश के प्रेसिडेंट ने यूएसए फोर्सेस को लगाया है यूरोप में यूक्रेन पे इन्वेजन के कारण कि हो सकता है इन्वेजन, तो यूएसए कर रहा है। तो अभी कल मैंने आपको रशियन प्रेसिडेंट की स्टेटमेंट बताई, आज यूएसए के प्रेसिडेंट ने एक और जो है इनिशिएटिव ले लिया है। 2000 यूएस ट्रूप्स जो है पोलैंड में और जर्मनी में जो है इन्होंने ऑर्डर किए हैं कि सेट कर देंगे सो that की इन्वेजन को रोका जा सके अगर वो फोरफीचर करते हैं, ऐसा इनका कहना है, यूएसए का कहना है। तो स्ट्रेट अवे ये बस वॉर है एक तरीके से, जो डिप्लोमेटिक वॉर चल रही है अभी तक जो है इन्होंने नियर बाय के जो एस्टोनिया और लातविया ये सब जो देश है इधर नहीं डिप्लॉय किया है, क्योंकि ये अभी भी डिप्लोमेटिक तरीके से ही बात करना चाहते हैं, ऐसा यूएसए के प्रेसिडेंट का कहना है। लेकिन एक तरीके से सेफ जोन बनाने के लिए जो है इन्होंने डिप्लॉय कर दी है अपने जो है military persons, army, American troops Ukraine को सेफगार्ड देने के लिए रशिया से। तो लेट्स सी कि आगे क्या होता है, और मोस्ट प्रोबेबली किसी भी तरीके का कोई भी इन्वेजन नहीं होगा। Which country honours the PLA Galwan commander as winter Olympic torch bearer, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो डेफिनेटली चाइना ने किया है। देखिए आपको पता होगा कि जो है मई पाँच मई 2020 में इंडिया और चाइना के बीच में मिलिट्री एरप्शन हुआ था लद्दाख बॉर्डर में, और गलवान जो इशू हुआ था, गलवान वैली इशू, उसमें वायलेंट क्लैश में एक तरीके से कह सकते हैं कि इंडिया के 19 जवान शहीद हुए थे। चाइना ने अपने नंबर नहीं बताया, लेकिन रशिया की न्यूज़ एजेंसी ने जो है 45 चाइनीज़ जो है डेथ हुई थी उसके बारे में स्टेटमेंट दिया था। अब क्या हुआ है कि अभी जो बीजिंग ओलंपिक्स होने वाले हैं, पीपल लिबरेशन ऑफ आर्मी के जो रेजिमेंट कमांडर थे जो कि उस इशू में जो थे, उनके द्वारा जो है विंटर ओलंपिक का टॉर्च जो टॉर्च है बेरर उसको रिले में लिया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आप देख सकते हैं। इनका नाम जो है रेजिमेंट कमांडर का नाम है क्यों फैबाओ, ये आप इमेज देख सकते हो। ये रेजिमेंटल कमांडर हैं पीपल लिबरेशन आर्मी के, शीजियांग मिलिट्री कमांड जो ये संभाल रहे थे गलवान बॉर्डर के नियर बाय जब ये इशू एस्केलेट हुआ था। तो ये इशू जो है एस्केलेट जो 15 जून को हुआ था, उसके अलावा जो है इससे पहले भी बहुत बारी हर एक डेट पे हुआ, तो अलग अलग डेट्स हैं इस वजह से। दूसरा ध्यान रखिएगा कि जो है ये नाम क्वेश्चन में मिल सकता है आपको, क्यों फबाओ क्वेश्चन आपको मिल सकता है। क्विक पॉइंट देखिएगा, हाल फिलहाल में कौन से पैलेंथोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने डिस्कवर किया है फॉसिल फ्लावर्स, तो ये आंसर होगा म्यांमार। केरला गवर्नमेंट ने मेमोरेंडम साइन किया है सोशल अल्फा के साथ through clean energy international incubation centre. और इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट बीस इक्कीस रिलीज़ की गई है किसके द्वारा, तो right and the risk analysis group के द्वारा। कल मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कौन से ऐसे साइंटिस्ट हैं जिनके द्वारा एलिमेंट्स को पीरियोडिक टेबल में इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस के बेसिस पे अरेंज किया गया, तो मेंडलीव है, ये प्रहलाद के द्वारा बिल्कुल सही आंसर। आज का क्वेश्चन सही डायनेस्टी के फाउंडर का नाम बताएं कमेंट बॉक्स पे डिटेल में। दोस्तों ध्यान रखिएगा, आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। आज शाम को सात बजे छः घंटे का महामैराथन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में डलवा रहा हूँ, लेकिन टेलीग्राम चैनल पे भी जो है ये लिंक अवेलेबल हो जाएगा सेवन पी एम पे। ये मैराथन आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है बेनिफिशियल होगी किसी भी एग्जाम के लिए। तो सेवन पी एम पे आप दोबारा जुड़िएगा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री को कवर करने के लिए, और बाकी कॉम्बैक का हिस्सा बने और रिपोर्ट एंड विन का हिस्सा बने और जो है कोर्सेज ज्वाइन करें। कोर्सेज इसलिए ज्वाइन करें, लाइव अमन से आपकी फ़ीस कम हो जाती है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसलिए देता हूँ कि बहुत सारे बच्चों को डायरेक्ट लिंक नहीं मिलता जिससे डिस्काउंट मिल सकता है, प्रॉपर डिस्काउंट मिल सकता है, वो फिर ढूंढने में दिक्कत होती है। तो आप सीधा उस लिंक को डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में लिखा होगा सब्सक्रिप्शन के नाम से, तो आप सीधा लाइव अमन कोड को यूज़ करेंगे और लाइव अमन कोड से आपकी फ़ीस कम हो जाएगी। किसी भी एग्जाम में यूज़ करें लाइव अमन कोड, आपको जो है डिस्काउंट्स मिलेंगे। सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks a lot for watching.